नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से आपका हार्दिक स्वागत है हमारे चैनल सपने जुहाने एनेस ब्लेश 24 और दोस्तों सपनों के सीरीज में आज का हमारा जो टॉपिक है वो है येदि आप सपने में भगवान शंकर को देखते हैं तो इसका क्या मतलब होता है ये सपन आपके लिए शुब होता है या फिर अशुब माना जाता है इस सपने का आपके जीवन पर क्या प्रभाव पड़ता है तो आए दोस्तों जानते हैं सपने में भगवान शिव को देखने का आखिर क्या अर्थ होता है इसका सही मतलब क्या ह होता है दोस्तो सपने में यदो किसी विक्टि को लाख Шीव दिखते हैं और वह Um भगवान शीव का भग्त है भुजा आरादना करता है तो इसका अर्थ होता है भगवान शीव की उस व्यक्ति पे कृपा द्रेश्टी बनी हुई है हर किसी व्यक्ति को भगवान सपने में दर्शन नहीं देते हैं लेकिन यदि किसी व्यक्ति को सपने में भगवान दर्शन द तो यह आपके लिए बहुत ही अच्छा संकेत होता है इसका अर्थ होता है कि आपके कोई अधूरी इच्छा जल्दी पूरी होने वाली है और यदि आपके जीवन में कोई परिशानी चल रही थी तो वो भी अब जल्दी समाप्थ होने वाली है आपके जीवन से सभी समाप्थ हो जाएंगे क्योंकि आप भगवान की एक रिपाद रिष्टी में हैं और यदि कोई विक्ति सपनी में भगवान शीव को देखता है और वो भगवान शीव की पूजा आरातना नहीं करता है तो ये संकेत होता है कि उसे भगवान शीव की पूजा आरातना करनी चाह अपना अध्यात्मिक ज्ञान की और भी संकेत करता है आपका मन अध्यात्म की और अग्रशर होगा आपके मन में भगवान के प्रति आस्था बढ़ेगी और इस समय यदि आपको कारे शुरू करना चाहते हैं तो आप उस कारे को जल्द ही शुरू कर देने शित तोर पे आपक को खुद वो काम करके नहीं देते हैं आपके मन में ऐसे विचाय डालते हैं जिसकी वचे से आप वो काम करते है और आपको भगवान के आशिरवात से उसमें सफल्दा भी हासिल होती है तो दोस्तु मैं आशक करती ये वीडियो आपको पसंद आये होगा अगर पसंदता है अपनी शीडियो को लाइक करें शेयर करें साथी चैनल को सब्सक्राइब भी करें